Happy Diwali everyone. तो चलिए आज हम Diwali के लिए कुछ namkeen सा banate हैं। आप इसे एक महीने के लिए स्टोर करके रख सकते हो, बहुत ही ज़्यादा tasty और कुरकुरे बनते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आप इस तरह से किसी भी कटोरी का अपनी माप के अकॉर्डिंग ले लेना। मैं यहाँ पर ढाई कटोरी पानी ले रही हूँ इस सॉसपैन में। उसके बाद अब हम इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून तेल और स्वाद अनुसार नमक। जब पानी थोड़ा सा गर्म हो जाए ना इस तरीके से, तब हम इसमें डालेंगे दो कटोरी सूजी। जिस कटोरी में हमने पानी ऐड किया था ना, उसी कटोरी में हम सूजी ऐड करेंगे। ध्यान रखना आप रेशियो को। मैं यहाँ पर ढाई कप पानी के साथ दो कप सूजी ऐड कर रही हूँ और इसे हम लो फ्लेम पे ऐसे ही छोड़ देते हैं। उसके बाद इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तब तक मिक्स करेंगे जब तक सूजी सारा पानी अच्छे से ना पी जाए और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। यहाँ पर हमारा सूजी अच्छे से सारे पानी को सोख कर चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे ना, गैस को बंद कर देंगे और इसे हम इस तरीके से उलट पुलट करके मिक्स कर देंगे। हमें जिस तरीके से सूजी को चाहिए था ना, बिल्कुल उसी तरीके से हमारा सूजी बन चुके हैं। तब हम इसे साइड में रखकर ठंडे होने के लिए छोड़ देते हैं। उसी बीच जब तक सूजी ठंडा हो रहा है ना, उसे भी बाकी सारे प्रिपरेशन भी कर लेंगे। मैं थोड़ा सा ही तेल में मैं यहाँ पर ले रही हूँ वन फोर्थ कप बादाम, यानी कि पीनट्स ले रही हूँ वन फोर्थ कप। इसे हम लो फ्लेम पे ही भुनेंगे जब तक ये क्रिस्प ना हो जाए। यहाँ पर पीनट भी थोड़ा सा क्रिस्प होना शुरू हो चुका है। उसी तेल में हम डाल देते हैं आलमंड को, जो मैंने पहले से ही हाफ कट करके उसे रखी थी, और कशियो जो भी हाफ कट में रखा हुआ है। और इसे हम लो फ्लेम पे भून लेते हैं जब तक कि गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। मैं इसे रोस्ट करने के लिए ज़्यादा तेल का यूज़ नहीं कर रही हूँ, आप चाहे तो डायरेक्ट फ्राई भी कर सकते हो। यहाँ पर बादाम और काजू अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, तो उसे भी हम एक प्लेट में निकाल कर रख लेते हैं। एक्सेस ऑयल को निकालने के बाद इसे हम एक प्लेट में निकाल कर रख लेंगे, जिस प्लेट में हमने पीनट्स को पहले से ही रखा था। अगर आपको भी लगता है बाज़ार से स्नैक्स लाने के बजाय आप घर में बनाना चाहते हो तो आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हो। और उसी तेल में ही हम अब डालेंगे एक कप के करीब मखाना। इसे हम रोस्ट करते हैं जब तक ये क्रिस्प ना हो जाए। आप इस तरीके से इसे चेक कर सकते हो, देख सकते हो बिल्कुल भी नहीं हुआ है। और इसे हम थोड़ी देर और भी इसे भुनेंगे। अब आप देख सकते हो थोड़ा थोड़ा क्रश हो रहा है, यानी कि ये हो चुका है। तब हम इसे एक प्लेट में निकाल कर रख लेते हैं। सारे मखानों को हम एक प्लेट में निकाल कर रख लेंगे। अब हमारा ड्राई फ्रूट सारे फ्राई हो चुके हैं, तब हम इसे कवर करके साइड में रख लेते हैं। उसी बीच हम हमारा namkeen का प्रिपरेशन और भी कर लेंगे। मैं यहाँ पर चार बॉयल्ड आलू ले रही हूँ और एक ग्रेटर की मदद से इसे हम अच्छे से ग्रेट कर लेते हैं। ग्रेट करने से ये अच्छे से मिक्स हो जाता है। सारे आलूओं को हम अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। अगर आपको भी मेरी रेसिपी पसंद आए ना दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।
सारे आलू को हम अच्छे से ग्रेट कर लेते हैं और अब हमने जो सूजी को ठंडा होने के लिए छोड़े थे ना, उसी सूजी को ही इसमें डालेंगे और इसे हम अच्छे से गूंथ लेते हैं जब तक कि सॉफ्ट सा डो रेडी ना हो जाए। अगर आपको ज़रूरत पड़े तो आप इसमें इस तरह से थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल भी कर सकते हो। अगर ना ज़रूरत पड़े तो बिल्कुल भी पानी मत डालना। और इस तरीके से हम इसे गूंथ लेंगे। जिस तरीके से हम रोटी के लिए सिंपली आटा गूंथते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से। अब हम इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून तेल। इसे ये बहुत अच्छे से गूंथता है, बहुत सॉफ्ट भी बनता है। क्योंकि हम इसे मशीन में बनाने वाले हैं तो इसे थोड़ा सा सॉफ्ट होना भी ज़रूरी है। आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट है। इसमें थोड़ा सा ऑयल ग्रीस करने के बाद इसे रख देते हैं। उसी बीच हम हमारे छाछ को भी प्रिपेयर कर लेंगे। अब हम यहाँ पर मशीन को ही अच्छे से ग्रीस कर रहे हैं। ऐसा करने से ये अच्छे से ही निकलता है और बिल्कुल भी नहीं चिपकता है। सारे मशीन को हम अच्छे से ऑयल के साथ ग्रीस कर लेते हैं। मैं यहाँ पर जो छोटा छोटा वाला छांचा होता है ना, उससे सिलेक्ट कर रही हूँ और इसमें हम डालेंगे। ये बहुत ही ज़्यादा बारीक बनता है और बहुत ही ज़्यादा tasty भी लगता है। और इसे अच्छे से फिक्स करने के बाद इस तरीके से हम डो का छोटा सा पोर्शन लेंगे और इसमें हम पुट कर देते हैं। और इसे हैंडल के साथ ही हम इसे टाइट कर लेते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से हम इसे ऑपरेट करना होगा। बहुत अच्छा सा बनता है दोस्तों, एक बार कभी ज़रूर ट्राई करना और इसे हम अच्छे से बहुत ही टाइटली इसे क्लोज करना। नहीं तो जब भी हम इसे प्रेस करेंगे ना, ये छिटक भी सकता है, इसीलिए आप इसे प्रॉपरली क्लोज करना। मैं यहाँ पर ऑयल गरम करके रखी थी। जब भी आप इस तरह से पोर करो ना, तब आप क्या करना, ऑयल को आप स्लो में रखना। उसके बाद आप हाई कर सकते हो। इस तरीके से हम इसमें डाल देते हैं। ऑयल में ढेर सारे बबल्स आने शुरू हो चुका है। जब ये बबल्स ख़त्म हो जाए ना, तब आप समझ लेना कि ये अच्छे से पक चुका है। और इसके साथ तब तक आप कोई भी छेड़खानी मत करना। आप देख सकते हो कितने अच्छे से ब्राउन ब्राउन बनकर रेडी हो चुके हैं। इस तरीके से मैंने ढेर सारे नमकीन बनाकर एक कंटेनर में स्टोर करके रखी थी। आप भी रख सकते हो और बहुत ही ज़्यादा tasty बना था अभी ये। और इसे अच्छे से हाथों से क्रश करने के बाद इसमें सारे ड्राई फ्रूट्स का ऐड कर लेंगे जो हमने पहले से फ्राई करके रखे थे। आप चाहे तो इसमें कुछ स्पाइसेस भी ऐड कर सकते हो। मैं यहाँ पर ब्लैक सॉल्ट, थोड़ा सा आमचूर पाउडर, थोड़ा सा कश्मीरी रेड चिली पाउडर डाल रही हूँ। सिंपल नॉर्मल से स्पाइसेस है, पर इसे डालने से इसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा रहता है। तो सारे को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, जैसे कि सारे ड्राई फ्रूट्स नमकीन के साथ अच्छे से घुल मिल जाए। ये आपको, आपके बच्चों को और बड़ों को सभी को पसंद आएगा। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और कुरकुरे भी बनते हैं। और भी ज़्यादा फ्लेवर देने के लिए मैं यहाँ पर कुछ करी लिप्स को फ्राई करके इसमें डाल रही हूँ। इसके सारे लिप्स को हम अलग कर देंगे और ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बने थे और बहुत ही ज़्यादा टेस्ट देता है। जब भी मैंने करी लिप्स फ्राई करके डाले ना, उसके बाद इसका टेस्ट इससे बदल सा गया, बहुत ही ज़्यादा tasty लगने लगा। इसे भी आप अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पर हमारा नमकीन बनकर बिल्कुल रेडी। आज दीपावली के अवसर में आप इसे ज़रूर बनाना। लास्ट में बोलूँगी हैप्पी Diwali, बी सेफ।